इस देश में बहुत आंदोलन हुए हैं, आंदोलनों के सामने सरकार को जुखना पड़ा है और इसलिए जुखना पड़ा है क्योंकि जनता देश की सरकार से उपर होती है और इसलिए सरकार हुआ, मैं इसी सरकार का जिकर कर रहा हूँ, जनता भी नहीं, पार्लेमेंट के सामने, इन्होंने 2014 में सत्ता में आने के बाद, जो लैंड अक्विजिशन एक्ट है, उसमें अमेंडमेंट लाने की कुश्की ना, अमेंडमेंट बिल इंट्रोड्यूस हुआ इतना विरोध हुआ पार्लेमेंट में, कि वो वहीं छोड़ दिया उन्होंने उसको, तो ऐसा नहीं है कि ये जो चपनिजवाली सरकार है, ये जुकती नहीं है, ये जुकती है, इसमें भी जुकेगी, हमको लगता है कि, हमको लग रहा है कि ये एक, it's a matter of time, देरे-देरे कर के, कोई भी आंदोलन चुरू होता है, देखे, इस आंदोलन की सबसे बड़ी बात ये है, कि पहले नौजवानों ने मोर्चा समाला, आज उस मोर्चे में महिलाएं सामरी हो गई है, ये एक बहुत अजीब गटना है इस देश में, कि महिला घर का चूला छोड़ कर, और बै और इसलिए ये आसानी से दमने वाला और खत्म होने वाला नहीं है, चाहे कितना भी दमन क्यों ने कर लिया जाए, अब आगे क्या होगा इसका सुरूप, क्या सब लोग मिलके तै करेंगे, उस पर अभी टिपनी करना संबह नहीं है, ये काम चल रहा था बराबर धीरे धीर और इस सरकार के 2014 में आने के बाद भी चलता रहा, हमने पीली भीत की बात आप से की, एक चैनल ने पीली भीत जाकर एंक्वाइरी की, आप गये थे, तो आपने क्या पाया, आपने पाया कि उनके पास वोटर आइडेंटिटी कार्ड है, औरेडी, वोटर आइडेंटी जो दिया जाएगा ने जो दो देखे एक तो इमिग्रेशन जो है, वो दुनिया बर के हर देश में एक प्रब्लम है, और जब लाड्ट नमबर से भी इमिग्रेंट साते हैं किसी देश में, तो जो अस्थानिये लोग होते हैं, वो कहीं ने कहीं सफर करते हैं, तो लोग भाग करा है हमारी सिटी जो है साउथ एशिया में वो इस तरह की है कि we act as a magnet लोग आते हैं क्योंकि यहाँ पर आर्थिक opportunities हैं और कुछ लोग इसलिए भी आते हैं कि सताए गए उन मुलकों में ये बात मैंने साथिया रेविया बगल में है तो हमने किस आधार पर लिया बंगलादेश और पाकिस्तान की बात समझ में आती है कि we were one country at one time अफगानिस्तान तो कभी भारत का अंग नहीं था अफगानिस्तान को include कर लिया दोनों देशों बंगलादेश और अफगानिस्तान के साथ हम लोगे बहुत मधूर सम्मंद है उसको गरवड़ा दिया अब दुनिया भर में भारत की एक चवी थी as a poor country as a developing country जिसने की अपने देश में परजात तंत्र को बना कर रखा हुआ था सारे कठिनाईयों के बावजूत उस चवी को बड़ा धक्ता लगा है और अभी European Parliament में जो resolution आ रहा है उनसे पूछिए मैं उसके खिलाब हूँ European Parliament में कोई इस तरह का भारत के बारे में प्रस्ताव पारित हो लेकिन उन लोगों से पूछिए जो उनके एक delegation को लेकर कश्मीर गए थे यह दिखाने के लिए कि सब कुछ कितना बढ़िया है और सरकार के बैठे विदेश मंत्री उनको रात का भूजन दिलाते हैं NSS आप दिन का भूजन कराते हैं प्रधान मंत्री जी मिलते हैं अब वो European Parliament की बात करें पूरे विश्वन भारत की इच्छा भी जो है धुमिल हुई है as a result of this silliest step आप सबसे अनुरोध है कि Voice 85 इंडिया को सब्सक्राइब करें विडियोस को लाइक करें शेर करें और कॉमेंट के जरी अपने राय दें साथ ही में बेल आइकन को दबाना ना भूले ताकि हमारे नए विडियोस की जानकारी आप तक सीधे पहुचती रहे